हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनुपम श्रीवास्तव और आप सभी का Anupam Creations में स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि आपको मेरे वीडियो सबसे पहले मिल सके। आज मैं आपके लिए एक rakhi लेके आई हूँ जो कि है evileyerakhi। अब मैं ये rakhi बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। सबसे पहले हम एक नॉट बनाएंगे, ये इस तरह से एक नॉट बनाएंगे, ये एक नॉट बनाएंगे। इसके बाद हम चार चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। चार चेन बना करके जो सबसे पहली चेन है उससे हम इसको स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। इस तरह से क्रोशिया डाल करके और ये धागा दोनों लूप्स में से निकाल लेंगे। ये होता है हमारा स्लिप स्टिच। इस तरह से हम स्लिप स्टिच से इस धागे को निकाल लेंगे, एक रिंग बन जाएगी। अब हम तीन चेन बनाएंगे, ये एक, दो और ये तीन, तीन चेन बनाएंगे और इसके बाद इस रिंग से एक डबल क्रोशिया पहले बनाएंगे। ये जो तीन चेन हमने बनाई है ये भी एक डबल क्रोशिया ही के बराबर है, इसलिए इसको भी हम एक डबल क्रोशिया ही गिनेंगे। तो ये हमारे पास यहाँ दो डबल क्रोशिया हो गई। हमें इस रिंग से बारह डबल क्रोशिया बनानी है, दो हम बना चुके हैं। अब अभी हमें दस डबल क्रोशिया और बनानी है। डबल क्रोशिया इसी तरह से बनाते हैं जिसे हम बना रहे हैं। ये क्रोशिया पे एक बार धागा लेते हैं, रिंग के अंदर डालते हैं और इसके बाद ये इस तरह से क्रोशिया में धागा लेकर के दो से एक पहले करते हैं, फिर दो से एक करते हैं। इस तरह से हमारी डबल क्रोशिया बनती है। जैसे हम बना रहे हैं इसी तरह से डबल क्रोशिया बनानी है आपको। इस तरह से हमें बारह डबल क्रोशिया बनानी है। इस तरह से बारह डबल क्रोशिया। अभी हम आपको बारह डबल क्रोशिया बना करके दिखाते हैं। ये बारह डबल क्रोशिया बन गई हैं। अब ये जो तीन चेन के हमने एक डबल क्रोशिया बनाई है, वहाँ पर उसमें जो सबसे ऊपर वाला वो है चेन, वहाँ पर हम इसको स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। इस तरह से ये पूरी एक रिंग बारह डबल क्रोशिया की बन जाएगी। इसके बाद हम एक बार ये एक धागा निकाल देंगे और इसको कट कर लेंगे। यहाँ मैंने धागे को कट कर लिया है और इसको पीछे की तरफ क्रोशिया की हेल्प से फंसा के छिपा देंगे कि जो आपको दिखाई ना दे। इस तरह से क्रोशिया से, चाहे आप क्रोशिया से भी इसको हाइड कर सकते हैं और आप चाहें तो इसे सुई धागे से भी हाइड कर सकते हैं।
जिस तरह चाहे आप उस तरह से इसको छिपा सकते हैं। ये इस तरह से हमारी रिंग बन करके तैयार हो गई। अब हम इसमें पीछे की ओर से एक दूसरा थ्रेड लगा देंगे, ये दूसरे कलर का थ्रेड लगा देंगे। चाहे तो आप इसको इस तरह से बांध सकते हैं या इसको भी जिस तरह से मैंने फंसाया था उस तरह से फंसा दे सकती हैं। इसको हम बाद को फंसा के दिखाएंगे आपको। अब इस धागे को इस तरह से हम ले लेंगे, इससे तीन हम चेन बनाएंगे। ये हमारी एक डबल क्रोशिया हो गई है। जहाँ से हमने तीन चेन, चेन बन ली हैं वहाँ पर हम फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर दूसरी चेन में हम डालेंगे और वहाँ पर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। हमने बारह डबल क्रोशिया बनाई थी और अब हमें हर जगह दो दो डबल क्रोशिया बनानी है। पहले हम पांच डबल क्रोशिया बना लेंगे, पांच बार डबल क्रोशिया दो दो करके बना लेंगे, यानी हम दस डबल क्रोशिया बना लेंगे पहले। ये इस तरह से हम बनाएंगे। ये तीन जोड़े हो गए, ये चौथा जोड़ा हो गया और ये पांचवा जोड़ा हो गया। पांच जोड़े हमने डबल क्रोशिया के बना लिए। ये इस तरह से पहले पांच जोड़े बना लेंगे। पांच जोड़े यानी दस डबल क्रोशिया बन गए हैं हमारे। यहाँ हमने पांच बार डबल क्रोशिया बना लिए। छठी चेन पर हम दो ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। फिर छः चेन के बाद पांच चेन हम और लेंगे जिन पे हम ऐसे ही डबल क्रोशिया पांच बार बनाएंगे। और फिर जो आखिरी बचेगी, बारहवीं हमारी डबल, अ, जो चेन बचेगी, उस पे हम ऐसे ही दो ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ये मैं अभी आपको बना करके बताती हूँ। यहाँ हम पांच चेन में दस डबल क्रोशिया बना चुके हैं। अब छठी चेन में हमें बनाना है। यहाँ हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह क्रोशिया पे दो बार ऊन लपेट करके पहले एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ये इस तरह से हमारी एक ट्रिपल क्रोशिया बन गई। तीन चेन लेंगे हम और जहाँ से हमने पहली चेन ली थी वहाँ पर हम स्लिप स्टिच से इसको जोड़ देंगे। फिर इसी होल में जो चेन ये है इसी में फिर से एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, क्योंकि एक होल में से हमने दो डबल क्रोशिया बनाई हैं तो यहाँ पर एक होल से हम दो डबल क्रोशिया की जगह दो ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। और फिर इसके बाद पांच बार हम दो दो बार करके डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, अ, चेन में दो दो डबल क्रोशिया बनाएंगे फिर से, जैसे हमने पहले बनाई थी वैसे ही एक एक चेन में दो दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। जैसे ये एक चेन में बना लिया है, अब इसके बाद वाली चेन में दो डबल क्रोशिया, फिर इसके बाद वाली चेन में दो डबल क्रोशिया, इस तरह से हम पांच चेन में दस डबल क्रोशिया फिर से बनाएंगे। ये दो बार बन गई हैं, तीन बार हमें और बनानी है। ये तीसरी बार हो गई, ये तीसरी बार हो गई, ये तीसरी बार बना रहे हैं हम डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया एक ही होल से दो हो गई। फिर ये चौथी बार बनेगी दो डबल क्रोशिया और ये पांचवी बार दो डबल क्रोशिया। ये हमने पांच बार में दस डबल क्रोशिया फिर से बना ली है। अब हमें आगे ट्रिपल क्रोशिया बनानी है। अब हम नेक्स्ट होल में दो ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। पहले ये इस तरह से दो बार क्रोशिया पे ऊन लपेटेंगे और ये एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे पहले, ये इस तरह से, ये इस तरह से एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। फिर तीन चेन बनेंगे, ये इस तरह से तीन चेन बनेंगे। जहाँ से चेन हमने बुननी शुरू की थी वहीं पर हम स्लिप स्टिच से इसको जोड़ देंगे। ये इस तरह से स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। फिर ट्रिपल क्रोशिया एक बनाएंगे, ये इस तरह से बना लेंगे एक ट्रिपल क्रोशिया फिर से। और इस ट्रिपल क्रोशिया को ये जो हमने चेन से डबल क्रोशिया बनाई थी उसमें जो ऊपरी वाली चेन है वहाँ से इसको स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। ये हमारी इविल आई बन करके तैयार हो जाएगी। ये इविल आई बन करके तैयार हो जाएगी। यहाँ एक चेन बना करके हम इसको धागे को कट कर देंगे। इस जगह पर हम धागे को कट कर देंगे, इस तरह से धागे को कट कर देंगे। और इसके बाद इस धागे को हम पीछे की तरफ हाइड कर लेंगे क्रोशिया से या फिर उसको हम सुई धागे से हाइड कर लेंगे। ये हमारी इविल आई बन करके तैयार हो गई है। अब हम डोरी बनाने के लिए लगभग चौबीस चौबीस सेंटीमीटर के दोनों कलर के धागे ले लेंगे। इनको इस तरह से दोहरा मोड़ करके ये बराबर काट लेंगे। ये इस तरह से बराबर काट लेंगे। अब हम इन धागों को फिर से दोहरा मोड़ लेंगे। अब हम इस धागे को फिर से दोहरा मोड़ लेंगे और इसके बाद ये जो हमने इविल आई में कॉर्नर बनाए हैं ये यहाँ से क्रोशिया डालेंगे और इस धागे को इस तरह से पकड़ करके निकाल लेंगे। दोनों धागों को एक साथ निकाल लेंगे, इस तरह से निकाल लेंगे। और इसके बाद इन दोनों धागों के अंदर से ये जो धागे हैं दोनों इस तरह से डाल देंगे, इस तरह से डाल देंगे तो हमारी गांठ ऐसी पड़ जाएगी। इस तरह से धागे बंध जाएंगे। फिर इसी तरह से इस साइड में भी करेंगे। ये इस तरह से धागे को पकड़ेंगे दोहरा करके और ये जो इविल आई का कॉर्नर है इसमें इस तरह से क्रोशिया डाल करके इन दोनों धागों को इस तरह से ले लेंगे, दोनों धागों को एक साथ।
ये इस तरह से ले लेंगे और इन धागों को, धागों के अंदर से ये जो धागे हैं इसको इस तरह से ले लेंगे तो यहाँ पर गांठ बन जाएगी आराम से, ये धागे आपस में फंस जाएंगे, इस तरह से बन जाएगा। अब हम धागे के सिरे पर एक गांठ लगा देंगे, ये इस तरह से, ये इस तरह से एक गांठ लगा देंगे, इस साइड में भी और इस साइड में भी, दोनों साइड में एक गांठ लगा देंगे धागे के सिरे पर। ये इस तरह से एक गांठ लगा देंगे, ये इस तरह से ये बन करके तैयार हो जाएगी। बीचों बीच में हम एक स्टोन या मोती कुछ भी लगा देंगे, या हाफ मोती ये लगा देंगे इस तरह से, चाहे इस तरह से लगा दें या आप चाहे तो उसको सिल भी सकती हैं। ये हमारी evileyerakhi बन करके तैयार हो गई है। ये मैंने आपको दिखाने के लिए rakhi बनाई थी, ये मैंने बड़ी rakhi बनाई थी। चेन मैंने उतनी ही बनाई थी जो चार चेन बनाई थी, चार चेन से एक रिंग बनाई थी और बारह यहाँ पर डबल क्रोशिया जहाँ पहले हमने बनाया है, यहाँ बारह सिंगल क्रोशिया बनाया था और उन बारह सिंगल क्रोशिया में हर एक चेन के ऊपर मैंने दो दो डबल क्रोशिया बनाए थे, यानी मैंने चौबीस डबल क्रोशिया बनाए हैं। इस तरह से ये बनाया है जो कि बड़ी बनी है। और फिर बाद को जो लास्ट उसमें बनाया है आखिरी बाहर वाली लाइन वो वैसे ही बनाई है और इसमें मैंने हर डबल क्रोशिया के ऊपर फिर दो दो डबल क्रोशिया बनाए हैं। इस तरह से यहाँ पर पहले चौबीस हुए थे और फिर अड़तालीस हो गए हैं। और उसमें केवल ये जो दूसरी rakhi है ये छोटी rakhi बनी हुई है, इसमें केवल चौबीस ही नीचे अंदर बारह हैं और बाहर चौबीस डबल क्रोशिया बनी हुई हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, comment करें और अपनी सहेलियों के साथ शेयर करें। Thanks. फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, मेरा rakhi को बनाने के लिए किस तरह से हमने बताया है ये ढंग पसंद आया हो, तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, comment करें और शेयर करें। Thanks.